तिम बार एक्स्ट्रा आ जा रहा है मैं इस तब मेनोली करके चेक कर लेते हैं एक्स्ट्रा नहीं आ रहा है यह के काना नहीं बड़ा है इसलिए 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 प्रॉब्लम हो रहा है नहीं यह इतन प्रॉब्लम है एक दो तीन चार पाँ छे शार आट नौ दस राइट वो बुदक देखे नाइन तक क्या रहा है सिंगल डिजीट है और यह सर टैंथ में क्या डबल डिजीट आ रहा है इसलिए वो तीन एक्स्ट्रा अमको दिखा रहा है तो इसको हम ठीर कर देते हैं इसमें डवल स्पेस्ट देते है, कॉल्टूर एस, एक नाइन, अब सही हो जाए, आप वही हो रहा है, आपका इस्पेसिंग का पुरा सा प्रॉब्लम है, डवल डिजिस को देकर है, ठीक है, शिरे लोजिक सही है, तो दूसरा जो था, दूसरा क्या था मेरा आपका इसमें 5, आपको यूजर से 5 लेना है, लेकिन structure इस तरह से दिखाना है, ठीक है, तो कितना lines है इसमें, अगर हम करें इसको, तो कितना हो रहा है, चार, चार नीचे और एक बीच में मतलब आपका लाइन नमबर 5 है तो कितना हो रहा है, equals to 9 तक हमको लूप चलाना होगा, 9 बार मतलब हम इसको लीख सकते हैं कितना, जितना भी नमबर्स देगा 2N कितना हो जाएगा 10-1 मतलब 2N-1 तक हमको लूप चलाना होगा समझ में आ रहा है और जब N का वेल्यू क्या होगा जो एक लूप चलाए हम लोग या तो हम क्या कर सकते हैं इसको या तो हम यहां तक प्रींट कर लें बढ़ते क्रम में जो इंक्रीजिंग ओडर था उसके बाद उसके नीचे क्या कर लें घटे क्रम में कर लें आप इस पे दो लॉजिक लगा सकते हमको टोटल 2N-1 तक चलाना है इसको या तो आप दो फॉर लूप लगाईए एक लगाईए कितना N N तक उसके बाद दूसरा लगाईए N-1 तर समझ मैं पहला जो है N तक दूसरा N-1 तर तो मेरा काम हो जागा 2N-1 ही तो होगा यह N प्लस N कितना होगा 2N-1 तो आपको जैसे तोरना है या फिर आप इसको N-1 तक चलाईए और फिर मतलब हम 4 तक ले ले पड़ते करम में और उसके बाद 5 से हम लोग ले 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 घटते करम में या तो आप यह लॉजिक लगा सकते हैं मतलब number of lines के लिए मैं बता रहा हूँ प्लस N ठीक है या तो direct एक लूप लीजिए 2N-1 तक का या तो यह concept लगा सकते हैं या दूसरा concept है N या N प्लस 1 ये दो क्योंकि total हमको 9 line प्रिंट करना है या तो हम इस तरह से प्रिंट कर सकते हैं समझ मेरा बात मैं क्या कहना चाह रहा हूँ आप लोग को या तो 9 हमको करना है अगर 5 लेते हैं तो 9 प्रिंट करना है 4 लेंगे तो कितना बार करना होगा 7 बार 6 लेंगे तो कितना बार करना होगा आपका 6 लेंगे तो 11 बार तो इस तरह से आपको तोरना होगा, या तो लूप आपको to n-1 तक लिजिए, या फिर n तक एक for loop लिजिए, फिर दूसरा for loop n-1 तक चलाएए, या किसरा method है, पहला loop n-1 तक चलाएए, दूसरा for loop n तक चलाएए, तो समझ में है, यह चीज, इसको मैं करके दिखा रहा हूँ, आपको एक method मैं करके दिखा दे रहा हूँ, उसके बाद आप इसको धर में बांकी दो method, try किजिएगा, ठीक है, as include, studio.h, implement, ठीक है, एक for loop में ले रहा हूँ, n- तक, ठीक है, for, int, इसमें कितना loop, मैं second वाला, यह वाला method आपको करके दिखा रहा हूँ, यह वाला method में second वाला करके आपको दिखा रहा हूँ, खीक है, तो मैं एक आपको, कर ले लिया, i, j, k, k, ठीक है, क्योंकि दो extra में ले रहा हूँ, तो i, j मैं पहला बाहर वाला loop के लिए, और k जो है, वो internal में ले रहा हूँ, ठीक है, और एक in, n जिसमें की number of lines, प्रिण सम्लोग लाएंगे, प्रिंटर, इंटर दर, लाइन, नम्र, खीक है, नाइन नम्र इंटर करना है, प्रिंटर, अब जो है फॉर लोग पहले एंड के लिए मैं चला रहा हूँ और क्या वर रहा है आई इक वोल्स टू वन आई लेस्ट एंड सेमी कोलां आई प्लस टिक है इसमें क्या करना है पहला बला में मैं क्या क्या एंड तक चलाया तो मतलब हमको पांच तक बढ़ते क्रम में स्टार प्रिंट करना है ठीक है फॉर इसमें मैं चला दे रहा हूँ के इक वोल्स टू वन सेमी कोलां के लेस्ट एन क्या होगा वन इस्टार प्रिंट करेगा तू इस्टार करेगा थ्री करेगा फोर करेगा तो लेस्ट एन इक ओल सू किसका हो जागा आई का सेमी कोलां के प्लस प्लस ठीक है मैं ब्रैक इक स्टार्ट किया यहां पर प्रिंट टैप प्रिंट टैप स्टार प्रिंट करने में स्टार और एक स्पेस देगा ठीक है और जैसे यह निकलेगा बाहर इस फॉर से मैं न्यू लाइन एक प्रिंट कर देगा यह वाला जो है पहला वाला जो आई मेला चलेगा वो क्या करेगा बढ़ते करम में स्टार प्रिंट कर देगा और दूसरा जो फॉर लूप चलाएंगे हम लोग दूसरा फॉर लूप किसके लिए बचा यह n-1 के लिए बचा तो n-1 के लिए मैं दूसरा फॉर लूप चला रहा हूं फॉर ठीक है जे इकलस तो 1 जे लेस थैन इकलस तो n-1 इस बचा चला रहा हैं n-1 जे प्लस प्लस ठीक है किलिए यह दूसरा लूप स्टार्ट हुआ अब दूसरा लूप में क्या करना है घटते क्रम में हमको स्टार प्रिंट करना है तो 4 k equals to घटते क्रम में तो घटते क्रम में क्या हमको घटाना परेगा n से लेके गए हम लोग ठीक है n का value कितना है 5 हमको कितना प्रिंट करना है 4 तो हम n-1 से स्टार्ट का रामस्कूल n-1 और k less than k greater than बोलिए आप लो equals to j k plus plus समझ मैं आ रा क्या कर रहा है पहला वाला जो हम चला है ये बढ़ते क्रम में चला है दूसरा वाला जो हम ये वाला आप लोग को बताया था इसमें क्या हो रहा है हम लोग क्या condition लिए थे i के साथ चल रहा था दूसरा वाला घटते वाला था इसमें क्या कर रहा हम लोग J greater than I इसमें क्या है Less than यहीं चीज हम दो अलग अलग लूप में चला रहे हैं ठीक है समझ में है और इसके अंदर हम लोग क्या कर K plus होगा क्या बोल रहे है K plus P plus होगा K क्या होगा क्यूंकि हम घटा रहे हैं तो minus माइनस होगा, फिर हमेंसा यह क्या होगा, true ही होते रहेगा, print tab, इसमें क्या कर रहे हैं हम लोग, start space, ठीक है, उसके बाद, print tab, क्या करना होगा, नहीं, इसके बाद, मैं क्या कर दे रहा हूँ, यहां पर, return, 0, ठीक है, इसको save करता हूँ, ठीक है, f9, आप लोग को क्या है, आप लोग को यह दोनों कड़के रखना है, 2n-1 वाला, और n-1, प्लस n वाला, ठीक है, यह वाला है, आप लोग कर, कल, homework भी है, और करना भी है, f10, तो n का value मैं 5 दे रहा हूँ, तो क्या होना चाहिए, पहले, बढ़ते क्रम में, फिर घटे क्रम में, तो देखिए, कर दिया यह, पहले, बढ़ते क्रम में, फिर, घटे क्रम में, हो गया मेरा, देखिए, लाइन नमबर जो है, 9 ही है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, समझ में आए यह चीज, तो आपको इस तरह से करना है, मैं क्या किया, दोनों को अलग-अलग किया, मैं तीनों चीज आपको दिखाया यहां पर, टोटल 9 नमबर कितना है मेरा, 2N-1, या तो एक ही फॉर लूप में कर सकते हैं, या फिर, दो अलग-अलग फॉर लूप, दोनों अलग-अलग फॉर लूप का, अलग-अलग परामीटर से भी आप कर सकते हैं, एक मेथड में बताया, बाकी 2 मेथड आपको करना है, अगर, अगर मैं 10 ले रहा हूं, तो देखिए, करे गाई है, कर दिया, तो इस तरह से आपको प्रिंट करना है, यहां तक कोई डाउट है आप लोग को, देखिए, इस तरह का जो भी आपका अगर नंबर वाला भी है, तो नंबर के लिए अलग आपको एक लॉजिक लगाना होगा, एक अलग प्रिंट अप लगाना होगा, तो बस प्रैक्टिस कीजिए, लॉजिक लगाईए, क्राय कीज ustelija, यह होगा, एक बार में नहीं होगा, दो बढ़ में होगा, दो बार में नहीं होगा, तीन बार में होगा, होगा जरूर, ठीक है, तो आप लोगका यह बाकी दो कोष्टिशन बचा, तीसरा कोष्टिशन है, आपका इस तरह का structure बनाना है, मतलब पहला क्या था आपको, पहला आम लोग जो सिखे पहला वाला ये क्या था direct आपको यहां से start हो रा था मतलब एकदम seed से start हो रा था लेकिन इस बर क्या है आपको start करना है mid से एकदम mid से तो एक आपको loop जो है ये तो number of lines चलेगा मेरा दूसरा क्या चलेगा दूसरा मेरा star के लिए चलेगा एक star print करना है और उसी के अंदर क्या चलेगा एक space के लिए भी चलाना होगा देखिए यहाँ पे यह आपका कितना है एक, दो, तीन, चार चार space पहला line में है दूसरा line में कितना है तीन space है तिसरा line में दो space है चोथा लाइन में एक space है पांचमा लाइन में 0 space है तो अब space को भी आपको counting करना होगा space को भी उतना बार print करना होगा समझ में आ रहा है तो इस तरह से आपका logic डेवलप करना हो यहाँ देखिए एक तो आपका number of lines के लिए loop चलेगा यह ठीक है दूसरा चलेगा यह star के लिए कितना star उसमें print करना है तीसरा loop किसके लिए चलेगा यह space के लिए यह घटेगा यह घटेगा space यह घटेगा समझ रहा है यह space पहले वहां पहुँच जाएंगे तब एक बार print करेंगे आप सोच लिए कितना यह loop लगेगा कितना यह difficult है और कैसे यह बनेगा यह question आपका homework है दूसरा उसी का reverse है ठीक है इसमें क्या हो रहा है space बर रहा है इस तरह सब्सक्राइब करना है ठीक है और इसी के साथ अगर ले लिजिए एक और उसी का मिक्स कर देते हैं प्रॉब्सक्राइब कर देए और नीचे वालाई इसी को मैं इसकी नीचे प्रॉब्सक्राइब कर देते हैं समझ गया यह आपका इस तरह से मतलब अगर आप यह दोनों को सब्सक्राइब कर लिजिए यह को सब्सक्राइब किसके तरह इसके तरह ठीक है यह इस्टार वाला कर लिजिए आज का आपका हॉमवर्ख है यह तीनों पॉस्टन आप स्क्रीन सॉट गया लिख लिजिए ठीक है इसमें स्पेस का मैं आपको हींट भी दे दिया हूँ इस पेस के लिए हमको लूप चलाना होगा ह pray इसमें इसमें अपका क्या हो रहा है घ। मतलब हच पो टीडれ हो राहा है यह वाला पॉस Mexican में क्या हो रहा है इसमें पहले घ। यह अपर मेक्सिमक से घ। रहा है पिर क्या हो राए बर रहा है ये चीज आपको धियान रखना है तो आपका इस question का दोठो remaining है इसका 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 ठीट है तो कितना हो गया है इसमें 2, 3, 4 इसमें कितना हो गया ये वाला question में 3 मतलब आपका 2, 4, 4 साथ question आपका वह गया साथ तो method से आपको करके लिखाना है ठीक है कोई doubt है तो पुछिए फिर हम लोग कल ये सब position करेंगे अगर नहीं हो पाया है गा तो clear? पिज़ार सर्थ ये सार ठीक है ये चारो question आपको करना है नहीं किजिएगा तो आपको समझ में नहीं आएगा अभी जो किये है जो लॉजिक बताए आपको उसके अनुसार से इसको किजिए ठीक है मैं इससे बिख कर देता हूं सबको अएगर आपको नहीं और्न नहीं देता है ये नहीं ड़िश नहीं। आपको ऑ़िपको टीक है ये तीमों पॉस्त कर दिया अगर नहीं हो पाएगा आप लोग से तो कल मैं इसका लॉजिक बताऊंगा लॉजिक तो बता ही दिया बस आपको इंप्लिमेंट करना इसको ठीक है उसके बाद फिर जो नंबर्स के साथ कुछ कुछ है